NASA James Webb space telescope को व्यापक रूप से nasa ए से हबल स्पेस telescope के उत्तराधिकारी के रूप में जाना जाता है। वास्तव में यह उससे कहीं अधिक का उत्तराधिकारी है। मिड इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट एमआईआरआई को शामिल करने के साथ webb भी ईएसए के इंफ्रारेड space ऑब्जर्वेटरी आईएसओ और nasa के स्पिट्जर स्पेस telescope जैसे इंफ्रारेड स्पेस telescope का उत्तराधिकारी बन गया। टी मध्य अवरक्त तरंग दैर्ध्य ब्रह्मांड उस स्थान से बहुत अलग है जिसे हम अपनी आंखों से देखने के आदी हैं। तीन से तीस माइक्रोमीटर से खींचकर मध्य अवरक्त 30 से 700 डिग्री सेल्सियस के तापमान वाले खगोलीय पिंडों को प्रकट करता है। इस व्यवस्था में दृश्यमान प्रकाश छवियों में अंधेरे दिखाई देने वाली वस्तुएं अब उज्ज्वल रूप से चमकती हैं। उदाहरण के लिए, धूल के बादल जिनमें तारे बन रहे हैं, इन तापमानों पर होते हैं। इसके अलावा इन तरंग दैर्ध्य पर अणुओं को देखना आसान होता है। यह रसायन विज्ञान के संदर्भ में इतनी रोमांचक तरंग दैर्ध्य रेंज है जो आप कर सकते हैं और जिस तरह से आप स्टार गठन को समझ सकते हैं और आकाशगंगाओं के नाभिक में क्या हो रहा है। एमआरआई उपकरण के पीछे यूरोपीय संघ के प्रधान अन्वेषक गिलियन राइट कहते हैं। डॉट मध्य अवरक्त ब्रह्मांड की हमारी पहली वास्तविक झलक आईएसओ से आई, जो नवंबर उन्नीस सौ पचानवे और अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच चालू थी। 2003 में कक्षा में पहुंचकर स्पिट्जर ने समान तरंग दैर्ध्य में और प्रगति की। आईएसओ और स्पिट्जर दोनों की खोजों ने खगोल विज्ञान में कई बड़े प्रश्नों को आगे बढ़ाने के लिए बेहतर संवेदनशीलता और कोणीय संकल्प के लिए एक बड़े संग्रह क्षेत्र के साथ मध्य अवरक्त क्षमता की आवश्यकता पर प्रकाश डाला। गिलियन और अन्य लोगों ने एक ऐसे उपकरण का सपना देखना शुरू किया जो मध्य अवरक्त को विशद विस्तार से देख सके। दुर्भाग्य से उनके लिए ईएसए और nasa ने webb के लिए प्राथमिक लक्ष्य के रूप में निकट अवरक्त की छोटी तरंग दैर्ध्य को देखा। ईएसए एक निकट अवरक्त स्पेक्ट्रोमीटर का नेतृत्व करेगा जो एनआईआरएसपीसी बन गया और nasa ने अपनी जगहें एक इमेजर पर सेट की जो एनआईआरकैम बन गया। निराश नहीं होना चाहिए। जब ईएसए ने अपने निकट अवरक्त स्पेक्ट्रोमीटर उपकरण का अध्ययन करने के प्रस्तावों के लिए एक कॉल जारी किया तो गिलियन और उनके सहयोगियों ने एक मौका देखा। मैंने एक टीम का नेतृत्व किया जिसने एक चुटीली प्रतिक्रिया दी। इसने कहा कि हम निकट अवरक्त स्पेक्ट्रोग्राफ का अध्ययन करेंगे, लेकिन हमारे पास एक अतिरिक्त चैनल भी होगा जो इस मध्य अवरक्त विज्ञान को भी कर रहा है। और हमने विज्ञान के मामले को क्यों प्रस्तुत किया, webb पर मध्य अवरक्त खगोल विज्ञान शानदार होगा, वो कहती हैं। हालांकि उनकी टीम ने उस विशेष अनुबंध को नहीं जीता, लेकिन इस साहसिक कदम ने यूरोप में मध्य अवरक्त खगोल विज्ञान के प्रोफाइल को बढ़ाने में मदद की और उन्हें खुद एक अन्य ईएसए अध्ययन पर उन विज्ञान हितों का प्रतिनिधित्व करने के लिए आमंत्रित किया गया था जिसने यूरोपीय उद्योग की अवरक्त उपकरण बनाने की क्षमता का सर्वेक्षण किया था। पूरे यूरोप के शैक्षणिक संस्थानों द्वारा सहायता प्राप्त उस अध्ययन के हिस्से ने मध्य अवरक्त उपकरण को देखा। परिणाम इतने उत्साहजनक थे।
जैसे कि समानांतर अमेरिका के नेतृत्व वाले अध्ययनों में, कि इस तरह के एक उपकरण की भूख और भी बड़ी हो गई। यूरोप में वैज्ञानिकों और इंजीनियरों के एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को एक साथ खींचकर और उपकरण को डिजाइन और निर्माण करने में सक्षम और महत्वपूर्ण रूप से ऐसा करने के लिए धन जुटाना गिलियन और उसके सहयोगियों ने प्रोत्साहित किया और धीरे धीरे ईएसए और nasa को इसे webb पर शामिल करने के लिए आश्वस्त किया। यूरोप में अंतरिक्ष यान उपकरणों के निर्माण के लिए बड़े संघ कोई असामान्य तरीका नहीं है। ईएसए अक्सर अंतरिक्ष यान या दूरबीन का निर्माण करता है और फिर उपकरणों के निर्माण के लिए अपनी राष्ट्रीय सरकारों से धन जुटाने के लिए शैक्षणिक और औद्योगिक संस्थानों के संघ पर निर्भर करता है। लेकिन यह अमेरिका में असामान्य है, जहां nasa आमतौर पर इंस्ट्रूमेंटेशन को भी वित्तपोषित करता है। अपने स्वयं के पैसे जुटाने के अलावा कंसोर्टियम को एक और चेतावनी दी गई थी। उपकरण का webb के ऑपरेटिंग तापमान और प्रकाशिकी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ सकता था। दूसरे शब्दों में, दूरबीन निकट अवरक्त उपकरणों के लिए अनुकूलित रहेगी और मिरी जो कुछ भी प्राप्त कर सकता है उसे स्वीकार करेगा। यह उपकरण के प्रदर्शन को 10 माइक्रोमीटर से अधिक सीमित कर देगा, लेकिन गिलियन के लिए भुगतान करने के लिए यह एक छोटी सी कीमत थी। मैंने इसे एक समझौते के रूप में कभी नहीं देखा क्योंकि यह अभी भी किसी भी चीज़ से बेहतर होगा जो हमने पहले कभी देखा था, वो कहती हैं। दूर करने के लिए सबसे बड़ी तकनीकी बाधाओं में से एक यह था कि मिरी को निकट अवरक्त उपकरणों की तुलना में कम तापमान पर संचालित करने की आवश्यकता थी। यह nasa के जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी द्वारा प्रदान किए गए क्रायोकूलर तंत्र के साथ हासिल किया गया था। मध्य अवरक्त तरंग दैर्ध्य के प्रति संवेदनशील होने के लिए एमआरआई लगभग 6 केल्विन माइनस दो सौ सड़सठ डिग्री सेल्सियस पर काम करता है। यह प्लूटो के औसत सतह तापमान से कम है, जो लगभग 40 केल्विन माइनस दो सौ तैंतीस डिग्री सेल्सियस है। संयोग से यह तापमान वो जगह है जहां अन्य उपकरण और दूरबीन काम करते हैं। दोनों बेहद ठंडे तापमान हैं, लेकिन उस अंतर के कारण telescope से गर्मी तब भी मिरी में लीक हो जाएगी जब तक कि दोनों को एक दूसरे से थर्मल रूप से अलग नहीं किया जाता।